आज जो मैंने अब तक जाना समझा अन्हों किया कि लोक वाध्य विधा प्राय लुप्त होती जा रही है आज गिटार में, सिंटेसाइजर में गणवाले कीट कहाए जा रहे हैं लेकिन हमारी जी मूल लोक वाध्य हैं कि प्राय लुप्त हो रहे हैं कि किसी पर हम लोग ने जो कुछ भी थोड़ी बहुत लोक कलाकारों से बरिष्ट कलाकारों से संकलन किया है, संद्रहे किया है, वो आपके संदुक रखना है दमरू के विशय में श्री जोशी के आपको सर्पर्थम बता चुके है कि दमरू वो आर्षायत्य में, शाष्ट्रों में प्रथम बाद के रूप में माना गया है और इसकी वुद्पति भगवार संकर से मान गया है शाष्ट्रों में कहा गया है कि स्रिष्टी में प्रथम नाद शब्द की वुद्पति दमरू से उनी है और इसके पश्चाप जितनी विवादे अंत्र हैं इनका निर्मान बाद मी हुआ है मेरा मानना ये है कि भागवान कृष्ण से बाशुरी सरस्थी से बीना भागवान संकर से डमरू आज बाशुरी वाधन और भीना वाधन भारत में ही नहीं बलकि विदेशों में भी अस्थान बना चुके हैं लेकिन डमरू जिससे हम कहते हैं कि जिससे आजी नादसत्य की उत्पति भी है और डमरू से सभी वाध्यों की उत्पति भी है आज गम्रुबादन किसी भी मंच पे नहीं सुना होगा आपने मेरे ख्याल में गम्रुबादन आज प्रठम बार आज मंच पे हो रहा है तो आज जो ये विधाए हैं इनी विधाओं पे हम लोग थोड़ी चर्चा करेंगे यहाँ पे संगीत जगत के विध्वान बैठे हुए है मैं संगीत नहीं जानता हूँ साब मुझे डर लग रहा है कि कहां मुझे पकड़ गए तो हमने ये प्रयास किया है कि गम्रुबें जो लोग कलाकार बजाते हैं वो क्या बजा रहा है उनको नहीं मालूँ लेकिन हम लोगों ने प्रयास किया है कि उन लोकतालों को लिप्रवंत किया जाए हाला कि मैं पूरूर रूप से नहीं कर पाया हूँ लेकिन जो कुछ भी मैं समठ पाया हूँ जान पाया हूँ मैं आपके संग का डम्रुब के कुछ ताल रखोंगा और इसकी गाइन शेली, देसा की जोशीजी निकाहा है कि डंबरू में, डंबरू के वर जागर गाइन में ही प्रयोग किया जाता है, जागर मत्ये हमाले गरवाल कुमाओ के विलक्षन शेली है, एक ओच्युसी शेली है, लेकिन आज ले जागर शेली पहले लुट होती जा र रही है, शुरूश यही है, और मौकिक रूप में पीडी दर पीडी यह आगे पहुंचती गई है, मौकिक परंपरा में कुछ छूरता चला जाता है, जागर में बहुत प्रसंद अध्यासिक मिलते हैं, बहुत आधिकांज अनध्यासिक हैं, लेकिन लोग के हिसाब से, लोग के अनुसार, हम सभी को, जैसा भी जागर, चाहे कहरी में मिले, चाहे पौरी में मिले, चाहे चमुली में मिले, चाहे कुमाओं में मिले, आज उन सब विधाओं को, उन सब परकार के जागरों को स्वीकारनी के आउशकता है, बाद में उस पे विचार मंधन बाद में बिचालिए लोग में आज सब लुप्त हो रहा है आज लोग में जो कुछ भी मिलता है उसे बटोरनी के आउशकता है उसे सनक्षन के आउशकता है कि और इनी विधाओं पर संस्कृति भाग से बैठे हैं हमारे बड़ा इच्छे विद्वान है संगीद के कि मैं सरकार समय आग्रा करना चाहूंगा कि इन लोग विधाओं का युद दस्तर पर आडियो रिकॉर्डिंग और ग्यूरियो रिकॉर्डिंग होनी चाहिए वर ना कुछ समय पस्तार यह सब लुप्त हो जाए तो डंब्रू पे मैं अधित्न बोलकर मैं सरपर्थम ज्यागर प्रारम करने से पहले भ्यें ताल दुये धुये बजाई जातीए किसी भी सुख्तारी से पुरूप और ढम्रू में भजाय जाती है और ढोल ढमो में भजाय जाती है लेकर मैं ढम्रू में आपको दुहां के बादे में बता रहा हूं देखिए लोगों ने अधिकांस दो कि इसको ढम्रू समर्चते हैं बाहरत बर्ष में महाराष्ट में बंबे में ये बात कही थी कि मैंने कर साथ ये डमरू नहीं ये डुगडूगी है भालू बंदर नचाने वाली ये डमरू नहीं है इसमें आप आज महात्रा नहीं बजा सकते इसमें आप शे महात्रा नहीं बजा सकते इसमें आप अर्ताली नहीं वजा सकते हैं यह एक डुगडुगी है और इसको अधिकांच लोगोने डम्रु माना है लेकिन मेरे मानना यह है कि भगवान संकर की ट्रिदाश्थरी उतरांचल में हैं उतराखंड में है और भगवान संकर से डम्रु की उत्पति है तो वास्तेश्वरूप अथी अप में अपयलु ने लुगों क्यूंस की अधिन दिए 실 गौर्फे यह लूवान और जो जब तक हैं तब तक हमalloos में का संनक्षित कर लता है बनना फुर्फे तो देखिए इसकी जो विलक्षन बादन से लिए और इसमें जो टुकड़े लगते हैं अंग लगते हैं मैं आपको बता रहा हूं हालां कि शाष्टी धंचे मैं आपको नहीं बता सकूँगा देखिए जो कुछ भी हम लोग ने समझा है माना है हूं मैं आपके समुग रख र अंग कि शवक्रिण कि धंभड़ में और इसमें प्रकार क्वाइक मैं तो शॉपजा कर दो लिए यह चलन में तो लगता है जाजा है एक दो थीचार एक और शीसाटिक थीघिए और इसकी टेए चार-चार करके आगभी कर सकते हैं, क्योंकि अभी इस पर लिपी बनाने क्या हो शकता है, और इस लिपी को समार तक लाने क्या हो शकता है, मैं सर पर्षम आपको दुहें सुना रहा हूं, देख लिए. अर स्थी practice, अरे अरके के आपको दूदी मनाने क्या क्या आपमेन है, क्या आपको दूद्वदी मैं था, यह कुछी आपको दुला है, मैं साँ नहीं कर तो कृप पकड़ा हैं तो क्रावा कृप ही आपकोने कृप, यह कृप कृप, पकड़ें में ग्रुछी. आप एठे हैं तक दे दिन, तक दे दिन, तक दे दिन, तक दे दिन, ये मैंने अपने हमसाद को शब्द बनाएं ताकि ये याद रह सके, इस विधा को भूले न, हम लोग, प्रियास किये दिया है, इसी प्रकार से देखिए, एक ताज हमारे आहाँ, कहरवा के शम्कष है, आठ मात्राएं हैं, देखे, इसमें आपको कुछ गादेव सुनाँगा, किस दन से लोग शेली में गया जाता है, और ये आठ मात्राएं कैसे भियाए जाती है, से ख़्रें कन एाते है, आहाँ आठ मात्राएं है, इस प्रकार से इस घीच में मैं के को दिरूई है इसमें अपने दंग से अर्ताली ठाडा ताल दैज दंगार दंग से बोल देते हैं लेकिन ये जो आज मात्रे का है इसमें किस दंग से मैं आप खुड़ी शहरी से अपड़र करा दूँ जागरों में अभी मैंने सुना है कि जर्मन के कोई सजन भी जागर गारे हैं ये बहुत अच्छा प्रियास है कम से कम विदेजी लोग भी हमारी विधा पर हमारी परंपराओं पर शोच कर रहे हैं संतदन कर रहे हैं जागर जागर में सुरु से आगर तक मूर्कियान तक खटके लगाए जाते हैं तभी जागर की जर्मा बनती है मेरा मानना ये है कि बद्रिनाज के रावल सुरू से ही दक्षन भारत से रहे हैं और दक्षन भारत से उनके साथ साइद दक्षन भारत की लोकायद आते रहे होंगे जिससे कि हमारी जादर शेजीपत दक्षन भारती प्रभाव पड़ाद दक्षन भारत ये मावा धिवी पारवती धुन्य शेवा मालागी होला दा भांगु जाओ जोगी शेवा मावे क्यों हाला दे संग माचालल तेकी गण्मों की बाराता दे अंग मावा भूता सिर माजटा जूटा अरते भी पारवती सिवा मालागी होला ये पारम पार रही है